दोस्तों, एक ऐसी स्मॉल कैप कंपनी जो स्टील और एल्यूमिनियम की trading और पैकेजिंग करती है, इस कंपनी का नाम है दोस्तों मनक्सिया लिमिटेड। इस कंपनी के स्टॉक ने पिछले एक वर्ष में लगभग 80% के आसपास के रिटर्न्स अपने निवेशकों को बनाकर दिए हैं। अब इस कंपनी ने अपने Q4 के जो रिजल्ट्स है उसे पब्लिश कर दिया है। अब ये रिजल्ट्स कैसे हैं और कौन सी ऐसी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो एज ए इन्वेस्टर आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसकी सारी चर्चा हम आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो में करेंगे। तो आप बने रहिए मेरे साथ, शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मेरे स्क्रीन पर आप कंपनी के रिजल्ट्स जो है वो देख पा रहे हो। कंपनी का नाम मेंशन्ड है मनक्सिया लिमिटेड। कंपनी का जो बीएसई स्क्रिप्ट कोड है five three two nine three two वो मेंशन्ड है। सिंबल एनएसई का जो है मनक्सिया वो भी यहाँ पर मेंशन्ड है। 26 मई 2023 को ये रिजल्ट्स पब्लिश किए हैं कंपनी ने। अब ये जो दोस्तों रिजल्ट्स हैं इसमें कंपनी की जो सब्सिडरी कंपनीज हैं वो भी इंक्लूसिव है, यानी कि जो नंबर्स हैं वो दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं कंसोलिडेटेड और एक होते हैं Standalone. Standalone यानी कि कंपनी के इंडिपेंडेंट नंबर्स हो गए, और अगर हम कंसोलिडेटेड नंबर्स की बात करें तो वहाँ पर कंपनी की जो दूसरी आ, अंदर कंपनियां होती हैं जो एक्वायर की होती हैं वो सब आ जाती है। जैसे कि सब्सिडरीज यहाँ पर आप देख पा रहे हो M I N L limited, Dynatech industries Ghana limited, Manaksia overseas limited, Manaksia ferro industries limited, उसके बाद Mark steels limited, Jaiba paper mills limited, ये दो ऐसी सब्सिडरीज हैं जो स्टेप डाउन की गई हैं। तो ये जो कंसोलिडेटेड नंबर्स होते हैं उनमें इन कंपनीज के भी नंबर्स शामिल होते हैं। अब इस पीडीएफ में दोस्तों कैसा होता है कि यहाँ पर अगर मैं रिजल्ट्स की ओवरव्यू आपके साथ एक्सचेंज करूंगा तो स्क्रीन पर शायद आपको दिक्कत, तो इस वजह से हम एक थर्ड पार्टी वेबसाइट पर चलते हैं। तो यहाँ पर अब हम कंपनी के कंसोलिडेटेड और Standalone नंबर्स को एक बार रिव्यू कर लेते हैं। तो क्वार्टरली नंबर्स की बात करें कंसोलिडेटेड की, तो यहाँ पर आप देखोगे मार्च 2023 में कंपनी ने 306 करोड़ की रेवेन्यू जनरेट करी है और यही पिछले क्वार्टर में 289 करोड़ की थी, लेकिन मार्च 2022 में ये 359 करोड़ की थी। तो यहाँ पर उस हिसाब से एक छोटा सा डिप जरूर हमें देखने के लिए मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों तो कंपनी ने 38 करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। पिछले क्वार्टर में ये 32 करोड़ का था, लेकिन मार्च 2022 में ये 70 करोड़ का था, तो वहां से एक बहुत ही बड़ा डिप आया हुआ है। उसी के साथ अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज की बात करें, जो मैं अक्सर देखा करता हूं, तो पिछले क्वार्टर में ये सिंगल डिजिट का था, अब ये डबल डिजिट का है। ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि कंपनी जो है अपने प्रॉफिट मार्जिन के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस बनाए हुए है और अगर ये धीरे धीरे बढ़ता है तो कंपनी अगेन आने वाले क्वार्टर्स में अच्छा नंबर रिपोर्ट कर सकती है। तो ये बात हो गई कंपनी के कंसोलिडेटेड नंबर्स की। लेकिन Standalone नंबर्स कैसे रहे, तो Standalone नंबर्स को अगर हम देखते हैं क्वार्टरली बेसिस पर तो 61 करोड़ का कंपनी ने यहाँ पर रेवेन्यू जनरेट किया है, पिछले क्वार्टर से लगभग ये डबल है। और अगर हम मार्च 2022 में देखें तो केवल 25 करोड़ का था, तो बहुत ही अच्छे नंबर्स ये मुझे यहाँ पर लग रहे हैं। यहीं पर मार्च 2022 में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन परसेंटेज दोस्तों लगभग ना के बराबर था और यहाँ पर 7% का operating profit margin percentage company ने अचीव किया हुआ है। नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों तो 11 करोड़ का कंपनी ने इस क्वार्टर में रिपोर्ट किया है Standalone बेसिस पर। ऑफकोर्स पिछले जो क्वार्टर में ये था छः करोड़ का, तो डबल है ऑलमोस्ट। और मार्च 2022 में ये सात करोड़ का था, तो वहाँ से भी ये बहुत ज़्यादा नंबर जो है कंपनी ने रिपोर्ट किया हुआ है, अगर मैं इसे स्टैंड अलोन बेसिस पर देख रहा हूँ तो। उसी तरीके से अगर हम ईयरली बेसिस पर भी देखें स्टैंड अलोन नंबर्स को, तो स्टैंड अलोन नंबर्स बहुत अच्छे हैं दोस्तों कंपनी के। यानी कंपनी की जो इंडिपेंडेंट बिजनेस है, जो ये एल्यूमिनियम और स्टील का trading कर रहे हैं, पैकेजिंग कर रहे हैं, इसके जो आंकड़े हैं ये बहुत अच्छे कंपनी ने रिपोर्ट किया और शायद इस वजह से कंपनी के स्टॉक ने इतने अच्छे रिटर्न्स भी बना कर दिए हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे ना स्टैंड अलोन में ईयरली बेसिस पर, तो बहुत बड़े जंप आपको देखने के लिए मिलेंगे। 243 करोड़ की सेल्स है और मार्च 2022 में ये केवल 63 करोड़ की थी। नेट प्रॉफिट की बात करें तो 97 करोड़ के हैं, पिछले साल केवल 8 करोड़ के थे, उसके पिछले साल तो केवल 4 करोड़ रुपए के थे। तो बहुत ही अच्छे इंक्लाइनिंग स्टेज पर कंपनी दिख रही है। हाँ, कंसोलिडेटेड नंबर्स को अगर मैं देखूंगा दोस्तों तो वहाँ पर मामूली सी दिक्कत मुझे लगेगी अगर मैं इसे मार्च 2022 के साथ कंपेयर कर रहा हूँ तो एक हज़ार एक सौ चौहत्तर करोड़ के आसपास की रेवेन्यू थी और जो इस साल कंपनी ने ग्यारह सौ पैंसठ करोड़ के आसपास की रिपोर्ट की हुई है। यहीं पर अगर हम नेट प्रॉफिट की बात करें तो 108 करोड़ का कंपनी ने नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है और पिछले साल ये 186 करोड़ का था। तो कंसोलिडेटेड नंबर्स यहाँ पर थोड़े से बिलो एवरेज मैं कहूँगा है कंपनी के, लेकिन अगर मैं स्टैंडअलोन नंबर्स को देखता हूँ तो वहाँ पर कंपनी ने बहुत ही अच्छे आंकड़े यहाँ पर रिपोर्ट किए हुए हैं। अब शेयर बाजार किस तरीके से नंबर्स को देख के कंपनी के स्टॉक में इंटरेस्ट जगाता है वो तो हमें मंडे को ही पता चलेगा, लेकिन अगर हम थोड़े से फंडामेंटल्स और टेक्निकल्स को देख लें तो उसके हिसाब से हम कुछ चीज़ों को ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर 970 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, पीई जो है नाइन पॉइंट डबल वन का है, तो मुझे ठीक ठाक लगता है वैल्यूएशन के हिसाब से कंपनी का स्टॉक ओवर वैल्यूड नहीं है। बुक वैल्यू 172 की है और यहाँ पर कंपनी का जो स्टॉक है 148 रुपीज़ पर क्लोजिंग देते हुए हमें दिखा है फ्राइडे की अगर हम ट्रेडिंग सेशन की बात करें तो। दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड भी रखता है कंपनी का स्टॉक, तो ये अपने आप में बहुत अच्छी बात है कि स्मॉल कैप कंपनी से यूजुअली आपको डिविडेंड नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पर आपको दो परसेंट का डिविडेंड भी देखने के लिए मिलता है। आर ओ सी ई की बात करें तो 17.2 परसेंट का है, ठीक है। आर ओ ई की बात करें तो 9.77 परसेंट का है। अगर ये 10 के ऊपर होता तो मैं इसे डेफिनेटली बहुत ही अच्छे रैंक्स देता, लेकिन ये एक एरिया ऑफ अपॉर्चुनिटी मुझे पर्सनली लगती है। डेट टू इक्विटी की बात करें तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है दोस्तों, बहुत ही मामूली सा कर्जा कंपनी पर है जो कंपनी चुटकियों में चाहे तो यहाँ पर रफा दफा भी कर सकती है। और रिटर्न्स ओवर वन ईयर की बात करें तो 86 परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स कंपनी के स्टॉक ने बना कर दिए हैं। और यहाँ पर टेक्निकल्स की भी बात करें तो 200 दिन के मूविंग एवरेज के काफ़ी ऊपर कंपनी का जो स्टॉक है लगभग पिछले छः महीने से ट्रेड कर रहा है, तो ये भी दर्शाता है कि कंपनी के स्टॉक में कहीं ना कहीं स्ट्रेंथ बनी हुई है। तो अगर आप टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से देखते हो तो ये आपके लिए एक लक्ष्मण रेखा है, इसके नीचे अगर कंपनी का स्टॉक जाता है तो वहाँ पर थोड़ा आपको अलर्ट हो जाना है। उसके बाद दोबारा आपको फंडामेंटल्स के साथ मैच करके अपनी जो इन्वेस्टमेंट की स्ट्रेटेजी है उसे कैलिब्रेट करना पड़ेगा, या तो अपने रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर के सलाह से आपको किसी भी निवेश का फैसला करना पड़ेगा। मैं आपके साथ केवल इन्फॉर्मेशन पर्पस के लिए यहाँ पर कंटेंट को एक्सचेंज कर रहा हूँ। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर प्रमोटर्स के पास आपको 74 परसेंट के आसपास की होल्डिंग देखने के लिए मिलेगी, ऑलमोस्ट 75 परसेंट है। और जहां पर भी प्रमोटर्स की होल्डिंग मैंने देखा है दोस्तों पचास परसेंट से ज़्यादा होती है तो उनका डिसीजन पावर वहां पर इन्वॉल्व हो जाता है। अब मालिक का अगर डिसीजन पावर जहां पर है तो वो सही फैसले कंपनी के ग्रोथ की तरफ ले भी सकते हैं। और पर्सनली मुझे इस कंपनी की ये शेयर होल्डिंग पैटर्न वाली जो बात है बहुत अच्छी लगती है कि यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग 51 परसेंट से ज़्यादा है, ऑलमोस्ट 74 परसेंट है, तो डेफिनेटली वहाँ पर कंपनी के जो ग्रोथ रिलेटेड डिसीजंस है वो कंपनी के प्रमोटर्स बड़ी आसानी से ले सकते हैं, जो कहीं ना कहीं आगे चल के शेयर होल्डर के हित में भी जा सकते हैं। और पब्लिक की होल्डिंग देखें तो 23 परसेंट के आसपास की, एफआईआई की होल्डिंग देखें तो 1.42 परसेंट की है। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि कंपनी के जो नंबर्स हैं दोस्तों वो कंसोलिडेटेड तो डेफिनेटली यहाँ पर थोड़े कितने चैलेंजेस है, लेकिन अगर Standalone बेसिस पे देख रहे हैं, कंपनी के कोर बिजनेस को देख रहे हैं, कंपनी का जो एल्यूमिनियम और स्टील का trading का कारोबार है उस पर मुझे पर्सनली कोई भी दिक्कत नहीं लगी है। इसके अलावा अगर आपको कोई इंसाइट से आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है तो उसे आप जरूर नीचे कमेंट्स के माध्यम से लिखें। आपके जो भी ओपिनियन है, विचार है, वो भी आप नीचे कमेंट्स के माध्यम से लिख सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके मुझे सिग्नल जरूर दीजिएगा। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना अगर आपको पसंद है तो मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मेरे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट आप तक पहुंच सके।